Hello everyone, welcome to the Nova Classes, let's make learning easier. दोस्तों, सिंप्लीफिकेशन के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ आज मैं आया हूं, जो दिखने में तो काफी बड़े लगते हैं बट उनका सॉल्यूशन मात्र सेकंड में कर सकते हो। अगर आप चैनल के साथ नए जुड़े हुए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस आपके सामने लाता रहूंगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो आप ये क्वेश्चन को देखो, पहले क्वेश्चन में कह क्या रहा है कि x power 279 plus one upon x power 279 equal to eight, then what is the value of x power 279 minus 1 upon x power 279। तो देखो, ऐसा क्वेश्चन बहुत बड़ा है, लेकिन मैं इसका सिंपल तरीका मैं आपको बता देता हूं कि इसके पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको बताया था कि अगर x plus one upon x equal to a है, then x minus one upon x equal to क्या हो जाएगा, under root a square minus four. ये मैंने फॉर्मूला आपको बताया था। तो आप मान लो कि ये हमारा x है और ये वन अपान एक्स है, ये क्या है, x है, ये वन अपान एक्स है, यहाँ माइनस है तो यहाँ माइनस हम कर देंगे। A की वैल्यू क्या है, एट है, तो सिंपली तौर पे हम क्या करेंगे, एट का स्क्वायर कर लेंगे, उसमें से क्या करेंगे, फोर को माइनस कर लेंगे। तो आप देखो क्या आ जाएगा, एट एट जा sixty four minus four equal to under root sixty. तो आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। आसान है ना। तो अगर ऐसे क्वेश्चन हो तो बस सिंपली तौर पे आपको ध्यान देना है कि अगर यहाँ पे प्लस है तो यहाँ पे माइनस अगर पूछ रहा है तो यहाँ पे माइनस कर देंगे, और अगर यहाँ पे प्लस, यहाँ माइनस है, अगर यहाँ पे प्लस है तो यहाँ पे हम प्लस कर देंगे। तो बहुत ही सिंपल तरीका है, ये फॉर्मूला आप अपना तैयार कर लो, ठीक है। इसी तरह का नेक्स्ट क्वेश्चन मैं आपको दिखाता हूं। यहाँ पे देखो, मैंने थोड़ा सा क्वेश्चन चेंज कर दिया है। यहाँ पे दिया है कि x power 279 minus one upon x power 279 equal to under root sixty, और यहाँ इसकी वैल्यू प्लस दिया है। तो प्लस दिया है तो हमने बताया था कि आपको करना क्या है, अंडर रूट में, अंडर रूट में अंडर रूट सिक्सटी का स्क्वायर करना है, ओके, और प्लस फोर ऐड कर देना है। तो आप देखो अंडर रूट सिक्सटी का स्क्वायर क्या हो जाएगा, सिक्सटी प्लस फोर, तो अंडर रूट सिक्सटी फोर का क्या हो जाएगा, सिक्सटी फोर हो जाएगा, और यहाँ पे इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, एट। तो यहाँ करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा। तो सिंपल है ना। एक बार मैं फॉर्मूला फिर से यहाँ पे लिख देता हूं। अगर x plus one upon x equal to a है तो x minus one upon x equal to under root a square minus four हो जाएगा। अगर x minus one upon x a equal to a है तो x plus one upon x equal to क्या हो जाएगा, under root a square plus four. ये दो महत्वपूर्ण फॉर्मूला हैं जिनको आपको लर्न कर लेना है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन आप आसानी से सॉल्व कर सकते हो। तो मात्र दो सेकंड में आपने सॉल्यूशन किया ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, दिखने में तो बहुत बड़ा लग रहा है ना, बट आप इसको दो सेकंड में सॉल्व कर सकते हो। कह रहा है कि which of this is the smallest numbers, इसमें से कौन सा सबसे स्मॉलेस्ट है? Two power two hundred fifty, three power one hundred fifty, five power hundred and four power two hundred. तो इट इज नॉट पॉसिबल कि आप इसको इतनी बार मल्टीप्लाइड कर सको। तो सिंपल सी बात है कि जब भी आप पावर को देखो और पावर में चेक करो कि कौन सा ऐसा नंबर है जो जिसका डिवाइड सभी पावर के साथ हो सकता है। तो अगर हम यहाँ पे 50 से डिवाइड करें, ओके, तो ये क्या हो सकता है बेटा, टू पावर फाइव। आप दोस्तों देखो, अगर यहाँ से 50 से डिवाइड कर रहे हो तो ये क्या थ्री पावर थ्री हो सकता है, यहाँ 50 से डिवाइड कर रहे हो तो फाइव टू हो सकता है, और यहाँ 50 से डिवाइड कर रहे हो तो फोर। अब ध्यान देना कि हमें चेक करना है कि जो पावर है उस पावर में किस नंबर का डिवाइड करें कि वो सभी नंबर, यानी जो पावर है वो सभी उस नंबर से सभी पावर क्या हो, डिवाइड हो जाए। तो हमने यहाँ पे देखा कि इसमें कॉमन क्या है, 50 है, तो 50 से मैंने क्या किया, डिवाइड किया। अब दो पावर पाँच की वैल्यू बत्तीस, थ्री पावर इसकी वैल्यू सत्ताईस, इसकी वैल्यू पचास और इसकी वैल्यू चार चौके सोलह, सोलह चौका चौसठ, चौसठ चौका दो सौ छप्पन। अब पूछा क्या है, स्मॉलेस्ट, तो स्मॉलेस्ट सबसे क्या है हमारा, 25 है, तो 25 क्या है हमारा, ये फाइव पावर हंड्रेड। तो यहाँ पे which one is the smallest, तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। इजी है ना, डी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। क्लियर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए आप दिया गया है कि if x equal to under root seven plus five, under root seven minus under root five and y equal to under root seven minus under root five and under root seven plus under root five, तो what is the value of x plus y। तो देखो बच्चों, दोस्तों आपको ये समझना जरूरी होगा कि अगर कोई भी नंबर इस तरह से दिया हो, x इक्वल टू आपका दिया है under root seven plus under root five upon under root seven minus under root five, तो देखो सबसे पहले आप देख लेना कि इन दोनों का डिफरेंट कितना होता है बेटा, इन दोनों का डिफरेंट आप देख लो, सात में से पांच गया कितना आ जाएगा दो, और यहाँ इन दोनों को ऐड कर दो तो कितना हो जाएगा बारह, तो इस दो का डिवाइड बारह में कर दो तो दो छक्का बारह, छह आ गया। यहाँ प्लस है तो आप यहाँ पे प्लस लिख दो और इन दोनों का आपस में मल्टीप्लाइड कर दो तो क्या हो जाएगा सेवन फाइव जा थर्टी फाइव। फिर से ध्यान देना, अगर ऐसे क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं तो जो डिनोमिनेटर में माइनस है तो पहले आप उन दोनों का माइनस कर लो तो दो आ गया, और ऊपर इन दोनों को प्लस कर लो तो सात पांच बारह हो गया और नीचे सात में से पांच गया दो, तो दोनों का आप डिवाइड कर दो तो कितना आ जाएगा छह आ जाएगा। अब इसके बाद क्या करोगे कि ये जो नंबर दोनों दिए हैं उनका क्या कर लो मल्टीप्लाइड कर लो तो क्या हो जाएगा अंडर रूट थर्टी फाइव। अब ऐसे ही इसको सॉल्व कर लो तो अगर y की वैल्यू आप सॉल्व कर लो तो y की वैल्यू में पहले क्या है ऊपर माइनस है तो दोनों ऊपर क्या कर लोगे आप माइनस, यहाँ पे क्या है माइनस है और यहाँ पे क्या है प्लस है, तो सिंपल सी बात है आप इसको फिर से सात में से पांच गया दो और ऊपर क्या हो जाएगा सात पांच बारह तो छह आ जाएगा, और यहाँ पे क्या है माइनस है तो ये क्या आ जाएगा छह minus under root thirty फाइव, यानी इसका जो वैल्यू आएगा वो छह माइनस अंडर थर्टी फाइव। ये ध्यान देना, यहाँ कोई भी नंबर हो, बस यहाँ पे ये फोकस करना है कि अगर यहाँ माइनस है, अगर यहाँ पे आपका प्लस है तो यहाँ प्लस होगा, सॉरी देख लो यहाँ, यहाँ अगर प्लस है तो यहाँ पे प्लस होगा, अगर यहाँ पे माइनस है तो यहाँ पे माइनस होगा। तो आप अब इसको क्या कर लो, x plus Y निकालना है तो आप इसको जोड़ लो, तो six plus under root thirty five plus six minus under root thirty five, under root thirty five thirty five cancel, कितना आ जाएगा बारह। तो इसमें करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बारह। एक बार मैं आपको फिर से समझा रहा हूं कि अगर ऐसे मैं एक बार फिर से आपको देख रहा हूं, जैसे मैंने यहाँ पे दिया है under root seven plus under root five upon under root seven minus under root five. तो सिंपल तरीका होता है कि पहले आप इसमें इसका माइनस कर लो तो टू आएगा, इसका सात और पांच ऐड कर लो तो दो बारह आ गया, तो दो छक बारह, यहाँ छह लिख दो। फिर यहाँ अगर प्लस है तो यहाँ पे प्लस लिख देना और सात पचे पैंतीस, ये अंडर रूट थर्टी फाइव हो गया। अगर यही seven minus under root five upon under root seven plus under root five है तो वही रूल है, सात में से पांच घटा दो दो आ गया, ओके, और यहाँ सात में से पांच जोड़ दो तो बारह आ गया, तो छह हो गया, तो आप यहाँ छह लिख दो। यहाँ पे अगर माइनस है तो आप यहाँ माइनस लिखोगे और यहाँ पे क्या लिखोगे थर्टी फाइव, ओके। तो ये कंसेप्ट तरीका है, बहुत आसानी से हम ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं मात्र सेकंड में। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा ट्वेल्व। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा है कि if a minus b equal to one, a square plus b square equal to twenty five, then a b equal to क्या होगा। तो देखो ए बी इक्वल टू क्या होगा ये हमें देखना है। तो ए बी इक्वल टू क्या हो सकता है, तो बस सिंपल सा तरीका है कि हम क्या करेंगे, सॉरी इसका ये ट्वेल्व, ओके, यहाँ पे जो नंबर रहेगा वो क्या रहेगा हमारा ट्वेल्व रहेगा, ओके। तो अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन देखो कि a minus b equal to one, यानी ऐसे दो नंबर लो जिसका नंबर माइनस वन आ जाए। तो अगर हम थ्री माइनस टू करेंगे तो वन आ तो जा रहा है, बट थ्री थ्री जा नाइन, टू टू जा फोर, फोर थर्टी नहीं आ रहा है। तो अगर हम यहाँ पे फोर माइनस थ्री करें तो four minus three equal to one आ जा रहा है, और यहाँ पे फोर का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव आ रहा है। तो हमें वैल्यू क्या मिल गई, ए इक्वल टू क्या मिल गया फोर, और बी इक्वल टू क्या मिल गया थ्री। तो अगर ए बी निकालना है तो फोर में हम क्या करेंगे, थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री टू थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा ट्वेल्व। तो आप इसको हीट एंड ट्रायल मेथड से भी आ, लगा सकते हैं बहुत आसानी तरीके से, ठीक है। तो ये आसान तरीके से इसको आप लगा सकते हैं। तो अगर दूसरा मेथड मैं बताऊं तो a square plus b square equal to क्या होता है ब्रैकेट में, ए माइनस बी का whole square plus two a b. तो a square plus b square यहाँ पच्चीस दिया ही है, यहाँ ए माइनस बी का होल स्क्वायर वन है ही, ओके। तो one plus two a b, तो यहाँ पे देखो पच्चीस में से एक घटा दो, फिर यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा टू ए बी, ओके। तो पच्चीस में से एक ये गया तो कितना हो जाएगा चौबीस, चौबीस equal to two a b. तो यहाँ पे आप देखो ए बी इक्वल टू क्या हो जाएगा बारह। तो आप ऐसे भी लगा सकते हो इस वाले फॉर्मूले के थ्रू।
इस वाले फॉर्मूले के थ्रू भी आप लगा सकते हो और ये हीट एंड ट्रायल मेथड है, इसके थ्रू भी आप लगा सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कि if the ratio of cost of price and CP, यानी सीपी और एसपी का रेशियो दिया है, तो मान लो सीपी हमारा एट हो गया और एसपी कितना हो गया नाइन, तो ये एसपी ज्यादा है तो प्रॉफिट कितना होगा, प्रॉफिट होगा वन का। तो हमें पता है ना कि प्रॉफिट परसेंट इक्वल टू क्या होता है, profit upon CP into hundred. तो प्रॉफिट वन अपॉन सीपी कितना है, एट इंटू हंड्रेड, टू से कर दो तो ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव पॉइंट टू, तो ये कितना आ जाएगा ट्वेल्व पॉइंट फाइव। तो जो प्रॉफिट परसेंट होगा वो कितना हो जाएगा twelve point five percent. Okay, easy है ना। ओके चलो, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप बताओ जल्दी से, find the number of triangles. Okay तो जल्दी से आप बताओ कितना आंसर हो सकता है। तो ऐसे क्वेश्चन को बहुत हम आसानी से, इसलिए मैंने लिया कि थोड़ा इंटरेस्टिंग लग रहा था। यहाँ पे हम लिख देंगे वन टू थ्री फोर फाइव। तो बस क्या करना है, इन सबको ऐड करना है, one plus two plus three plus four plus five. बस कोई भी इस तरह का फिगर दिया हो तो बस आपको करना क्या है, उसको ऐड कर देना है। तो three three six six four ten ten five fifteen, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा फिफ्टीन। अगर मैंने यहीं पे ऐसे कर दिया तो ये ध्यान देना फिफ्टीन इसका है, one two three four five, तो इसका भी फिफ्टीन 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 कितना हो जाएगा टोटल, टोटल थर्टी हो जाएगा। ओके तो थैंक यू एंड जय हिंद, and don't forget to subscribe. Bye bye.